हेलो गाइज, एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है मेरा इस चैनल अपना कोचिंग सेंटर में। आप लोगों के तहे दिल के साथ स्वागत करता हूं गाइज आज के सेशन में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम लो, lucent gk सामान्य ज्ञान का क्विज के टेस्ट के माध्यम से प्रैक्टिस करते हैं, तो आज भी हम लोग प्रैक्टिस कर, करने वाले हैं गाइज। और ये हमारा सेशन नाइन है गाइज। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए आज का क्लास गाइज। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो गाइज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन की घंटी को भी ऑन कर लीजिएगा। और आप लोगों को इसका फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ चाहिए तो हमारा टेलीग्राम चैनल चलता है गाइज, तो ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ज्वाइन कैसे करना है ये आप लोगों को पूरी प्रोसीजर स्क्रीन पर दिख रही होगी गाइज, ठीक है। और ध्यान रहिएगा, वैसे बच्चे जो S S C C G L, C H S L, M T S की तैयारी कर रहे हैं, साथ में अदर कंपटीशन की भी तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए मोस्ट वी वी आई होता है गाइस जीके, ध्यान रखिएगा। सभी ऑल कंपटीशन के लिए ये आपका जीके काम आने वाला है। तो पूरा प्रैक्टिस सेट लगाइए क्विज के माध्यम से गाइस। और देखिए, आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिएगा गाइस उतना ही आपकी तैयारी जो हो उतनी ज़्यादा मजबूत होती चली जाएगी, ठीक है। और जितनी ज़्यादा आप लेके आप लोगों का तैयारी होगा, जितनी अच्छी तरीके से आप लोगों की तैयारी होगी, आप लोग जल्दी सिलेक्शन ले पाइएगा। मैं उम्मीद करता हूं कि सभी बच्चों का सिलेक्शन होगा गाइस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्लास गाइस। पहला है स्क्रीन पर आप लोग का सवाल गाइस, हर्यक वंश के किस शासक को कुनिक कहा जाता था? चार ऑप्शन आप लोग को बीच है, सही आंसर कमेंट करना है कमेंट बॉक्स में, फटाक से कमेंट कीजिए गाइस। जी गाइस, इसका सही जवाब होगा option number C is the correct answer. मिला लीजिएगा, इसका सही जवाब होगा अजातशत्रु। हर्यक वंश के किस शासक को कुनिक कहा जाता था? तो अजातशत्रु। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस दूसरा हमारा, किस शासक ने गंगा एवं सोन नदियों के संगम पर पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना की? जी सर, जी गाइस, अभी जो है पाटलिपुत्र को पटना के नाम से जाना जाता है, ध्यान रखिएगा। तो चार ऑप्शन आप लोगों के बीच है और सही आंसर कमेंट करने हैं कमेंट बॉक्स में, जल्दी से कमेंट कीजिएगा इसका सही जवाब क्या होगा। बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा option number B is the correct answer. मिला लीजिएगा, ऑप्शन बी सही जवाब होगा गाइस, उदायन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं गाइस। तीसरा सवाल है आप लोग के बीच में, शिशुनाग वंश का वह कौन सा शासक था जिसके समय में वैशाली में द्वितीय बौद्ध संगीति के आयोजन किया गया? उसे काकवर्ण के नाम से भी जाना जाता है। तो चलिए चार ऑप्शन आप लोग के बीच है, सही आंसर कमेंट करना है कमेंट बॉक्स में, फटाक जल्दी से कमेंट कीजिएगा कि सही जवाब क्या होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर थ्री, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा इसका option number B is the correct answer. मिला लीजिएगा, ऑप्शन बी सही जवाब होगा काला शोक। जो बोती बौद्ध संगीति जो हुआ था गाइस द्वितीय, उसका जो आपका आ, किस शासक के द्वारा किया गया था तो काला शोक, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर है आप लोग के बीच में गाइस। 323 ईसा पूर्व में सिकंदर महान की मृत्यु हुई थी, कहाँ हुई थी आप लोग को बताना है। चार ऑप्शन आप लोग के बीच है, सही आंसर कमेंट करना है कमेंट बॉक्स में गाइस, फटाक से कमेंट कीजिए सही जवाब क्या हो जाना। जी गाइस इसका सही जवाब होगा बिल्कुल option B is the correct answer हो जाएगा, ठीक है, मिला लीजिएगा, बेबीलोन में हुआ था। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव है आप लोग के बीच में गाइस। सिकंदर महान एवं पोरस जिसे पुरु भी कहा जाता था कि सेनाओं ने निम्नलिखित में से किस नदी के आमने सामने वाले तटों पर पड़ाव डाला हुआ था। चार ऑप्शन आप लोग के बीच है, सही आंसर कमेंट करना है कमेंट बॉक्स में, तो जल्दी से कमेंट कीजिएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। जी गाइस इसका सही जवाब होगा option number B is the correct answer होगा, मिला लीजिएगा, ठीक ना, ऑप्शन बी सही जवाब होगा झेलम। आप लोगों को कमेंट करना है कि ये झेलम नदी जो है अभी वर्तमान में कहाँ स्थित है गाइस, यानी किस स्टेट में स्थित है ये आप लोगों को बताना है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है गाइस आप लोग के बीच में। देखिए गाइस अगर आप लोगों को हमारा पढ़ाने का तरीका पसंद आता है तो गाइस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन घंटी को भी प्रेस करके ऑन कर लीजिएगा और वीडियो को तो लाइक कर दीजिएगा और साथ में दोस्तों के बीच में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा ताकि उनको भी बेनिफिट हो सके गाइस। देखिए आप किसी की मदद करिएगा तो भगवान आपकी मदद करेगा गाइस, इसीलिए एक दूसरे का हेल्प करते चलिए। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है गाइस, किस प्रकार का मृदभांड जिसे पॉटरी कहा जाता है भारत में द्वितीय नगरीकरण या शहरीकरण के प्रारंभ का प्रतीक माना गया है। चार ऑप्शन आप लोगों के बीच है, सही आंसर कमेंट करना है कमेंट बॉक्स में, फटाक से कमेंट कीजिएगा इसकी सही जवाब क्या होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसका बिल्कुल सही जवाब होगा option number C is the correct answer होगा गाइस, मिला लीजिएगा। उत्तरी काले पॉलिशकृत बर्तन, ये जो है आपका द्वितीय नगरीकरण जिसे शहरीकरण भी बोला जाता है, प्रारंभ का प्रतीक माना जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन है आप लोग के बीच में गाइस, पाली ग्रंथों में गांव के मुखिया को क्या कहा गया है। चार ऑप्शन आप लोग के बीच है, सही आंसर कमेंट करना है कमेंट बॉक्स में गाइस, फटाक से कमेंट कीजिए सही जवाब क्या होना चाहिए। और देखिए गाइस ये मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन बनता है क्योंकि ये प्रीवियस ईयर में पूछा हुआ सवाल है आपका।
जी गाइस, इसका सही जवाब होगा option number B is the correct answer. मिला लीजिएगा, ऑप्शन बी सही जवाब होगा, भोजक या ग्राम भोजक कहा जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट है आपके बीच में, उज्जैन का प्राचीन नाम था। चार ऑप्शन आप लोग के बीच है, सही आंसर कमेंट करना है कमेंट बॉक्स में, जल्दी से कमेंट कीजिए इसका सही जवाब क्या होगा गाइस। जी गाइस, इसका बिल्कुल सही जवाब होगा option number A is the correct answer. मिला लीजिएगा, ऑप्शन ए सही जवाब होगा, ठीक है ना। उज्जैन का जो प्राचीन नाम था वो अवंतिका था, ये भी सवाल पूछा हुआ है। देखिए मैं आप लोगों को जितने भी एमसीक्यूज के माध्यम से प्रैक्टिस करवाता हूँ गाइस, सभी के सभी मोस्ट वीवीआई होते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं किसी भी एग्जाम में वो पूछा हुआ है गाइस। वही क्वेश्चन मैं आप लोग को इंक्लूड करता है जो प्रीवियस ईयर में आप लोग को पूछा हुआ है, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा, ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए सेशन को पूरा क्विज के टेस्ट लगाने की कोशिश कीजिए गाइज, क्योंकि जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस कीजिएगा उतना आपका बेनिफिट होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन है, नंद वंश का संस्थापक कौन था? चार ऑप्शन आप लोग के बीच है, सही आंसर कमेंट करना है कमेंट बॉक्स में। जी गाइस, इसका बिल्कुल सही जवाब होगा option number A is the correct answer. मिला लीजिएगा, ऑप्शन ए सही जवाब होगा, महापद्म नंद, ये आपका सही जवाब होगा। क्वेश्चन नंबर टेन है गाइस आप लोग के बीच में, ग्रीक या यूनानी लेखकों द्वारा किसे अग्रमीज या जेंडरमीज कहा गया है? चार ऑप्शन आप लोग के बीच है, सही आंसर कमेंट कीजिए गाइस। जी गाइस, इसका सही जवाब होगा option number D is the correct answer. मिला लीजिएगा, ऑप्शन डी सही जवाब होगा, घनानंद। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन है गाइस आप लोग के बीच में, प्राचीन भारत में पहला विदेशी आक्रमण किनके द्वारा किया गया था? ये आप लोग को बताना है, चार ऑप्शन दिया गया है। बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा option number A is the correct answer, ईरानियों द्वारा गाइस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, प्राचीन भारत में दूसरा विदेशी आक्रमण एवं पहला यूरोपीय आक्रमण किनके द्वारा किया गया? चार ऑप्शन आप लोग के बीच है, सही आंसर कमेंट करिए। जी गाइस, इसका सही जवाब होगा option number B is the correct answer, यूनानियों द्वारा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन है गाइस आप लोग के बीच, ईरान के हखमनी वंश के किस शासक ने भारतीय भूभाग को जीतने के बाद उसे फारस साम्राज्य का विश्व प्रांत यानी कि क्षत्रपी बनाया? चार ऑप्शन आप लोग के बीच है, सही आंसर कमेंट कीजिए गाइस।
जी गाइस इसका सही जवाब होगा बिल्कुल B number B is the correct answer. मिला लीजिएगा, डेरियस जिसे दायर बाहु प्रथम भी कहा जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 14 है गाइस आप लोग के बीच में, हाइडेपस हाइडेस्पस या वितस्ता आधुनिक नाम अभी फिलहाल इसको कहा गया कहा जाता है वर्तमान में झेलम का युद्ध 326 बीसी यानी बिफोर क्राइस्ट किन किन शासकों के बीच हुआ? ये बहुत फेमस युद्ध है गाइस और बहुत मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन भी बनता है। जी गाइस इसका बिल्कुल सही जवाब होगा option number A is the correct answer. मिला लीजिएगा, ठीक है, सिकंदर एवं पोरस के मध्य हुआ था। चलिए क्वेश्चन नंबर 15 है आप लोग के बीच में, सिकंदर ने भारत पर कब आक्रमण किया? चार ऑप्शन दिए गए हैं, सही आंसर कमेंट कीजिए गाइस। बिल्कुल सही जवाब होगा option number A is the correct answer हो जाएगा, ठीक है, 326 ईसा पूर्व में। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 है आपका, मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? चार ऑप्शन आप लोग के बीच है, सही आंसर कमेंट कीजिए गाइज। बिल्कुल सही जवाब होगा option number C is the correct answer हो जाएगा, गिरिब्रज या राजगिरी। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 है गाइज आप लोग के बीच में, किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र का राजधानी के रूप में चयन किया गया? चार ऑप्शन आप लोग के बीच है, सही आंसर कमेंट करना है कमेंट बॉक्स में। जी गाइज बिल्कुल सही जवाब होगा option number C is the correct answer, Udayin. अभी वर्तमान में इसे किस नाम से जाना जाता है? पटना के नाम से। ये कहाँ सिचुएटेड है गाइज? बिहार का राजधानी है, ध्यान रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 है गाइस, 16 महाजनपदों की सूची उपलब्ध है, किसमें उपलब्ध है 16 महाजनपदों की? चार ऑप्शन आप लोग को दिए गए हैं, सही आंसर कमेंट करना है कमेंट बॉक्स में, जल्दी से कमेंट कीजिए गाइज। जी गाइज बिल्कुल सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है इसीलिए मोस्ट वीवीआई बनता है गाइज, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी, ऑप्शन बी सही जवाब होगा, ठीक है ना, मिला लीजिएगा, ऑप्शन बी सही जवाब होगा अंगुत्तर निकाय में। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 है गाइज आप लोग के बीच में, निम्नलिखित में से मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान का समकालीन था? चार ऑप्शन आप लोग के बीच है। जी गाइज बिल्कुल सही जवाब होगा option number B is the correct answer, मिला लीजिएगा, घनानंद। चलिए 20 है, मग प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस नदी में हुआ था? चार ऑप्शन आप लोग के बीच है, नदी नहीं गाइज सॉरी सदी में, प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस सदी में हुआ था?
जी गाइस, इसका सही जवाब होगा option B. Option B is the correct answer होगा छठी सदी ईसा पूर्व में। चलिए 21 है गाइस आप लोग के बीच में। अभिलेखीय साक्ष्य से प्रकट होता है कि नंद राजा के आदेश से एक नहर खोदी गई थी, तो कहाँ खोदी गई थी ये आप लोग को बताना है गाइस। 21। जी गाइस मिला लीजिए, इसका सही जवाब जो होगा option number C is the correct answer होगा, कलिंग में। याद रखिएगा जो नहर खोदा गया था नंद राजा के द्वारा वो आपका नंद द्वारा नंद राजा के आदेश के द्वारा वो कलिंग में खोदा खोदा गया था, याद रखिएगा, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं गाइस। क्वेश्चन नंबर 22 है, पहला ईरानी शासक जिसने भारत के कुछ भाग को अपने अधीन किया था। चार ऑप्शन आप लोग के बीच है, सही आंसर कमेंट कीजिए। जी गाइस इसका बिल्कुल सही जवाब होगा option number C is the correct answer होगा, मिला लीजिए डेरियस। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड है, मगध के राजा अजातशत्रु का सदैव किस गणराज्य के साथ युद्ध रहा? चार ऑप्शन आप लोगों के बीच है, सही आंसर कमेंट कीजिए, जल्दी से कमेंट कीजिए गाइज। जी गाइज इसका बिल्कुल सही जवाब होगा option number A is the correct answer, मिला लीजिएगा, है ना, वज्जी संघ जिसे वैशाली भी कहा गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, वज्जी संघ के विरुद्ध मगध राज्य के किस शासक ने प्रथम बार रथमु रथ मूसल, जिसे कहा जाता है गाइस, रथमूसल का अर्थ है एक ऐसा रथ जिसमें गदा जैसा हथियार जुड़ा था, तथा महाशिलाकंठक जिसका अर्थ होता है पत्थर फेंकने वाला युद्ध यंत्र नामक गुप्त हथियारों का प्रयोग किया। चार ऑप्शन आप लोग बीच है, सही आंसर कमेंट कीजिए। मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है गाइस, ये पूछा हुआ सवाल है। जी गाइस इसका बिल्कुल सही जवाब होगा option number A, option number A is the correct answer, Ajatashatru. चलिए हाँ ट्वेंटी फाइव है गाइस, जैसा कि हर एक सेशन में आप लोगों को ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट करवाया जाता है, तो ये हमारा लास्ट सवाल है आज का। नंद वंश का अंतिम सम्राट कौन था? चार ऑप्शन आप लोगों के बीच है, सही आंसर कमेंट कर कीजिए फटाक से। जी गाइस इसका सही जवाब जो हो जाएगा option number B is the correct answer, Nand वंश का जो अंतिम सम्राट था घनानंद था। ठीक है, तो ये सेशन आप लोगों को कैसा लगा गाइस, कमेंट कमेंट बॉक्स के माध्यम से फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, और वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा गाइज, और साथ में दोस्तों के बीच में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। और आप लोग अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा गाइज, साथ में बेल आइकन घंटी को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए गाइज। और इस सेशन को पूरा देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद गाइज। मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।